हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही अच्छी दवाई ओरासोर जेल के बारे में। जी हाँ, ओरासोर जेल खासकर तब उपयोग किया जाता है जब आपके मुंह में छाले होते हैं। मुंह के छालों की एक तरह से बहुत ही अच्छी दवाई मानी जाती है। डॉक्टर इसे बहुत ही ज्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं और इसका असर भी बहुत अच्छा देखने को मिलता है। तो आज हम जानेंगे ओरासोर जेल के अंदर मेन कंटेंट क्या होता है, क्या इसका यूजेस है, क्या इसका साइड इफेक्ट, क्या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और इस जेल को मुंह के छाले को ठीक करने के लिए कैसे लगाएं, लगाने का सही तरीका क्या है, मतलब इस जेल की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा जिससे कि कोई भी information मिस न होने पाए। चलिए स्टार्ट कर देते हैं डियर। ओरासोर जेल, जी हाँ, ओरासोर जेल के अंदर जो मेन कंस्टिट्यूएंट होगा, जी हाँ, टोटल तीन कंस्टिट्यूएंट मिले हुए होते हैं। सबसे पहला है बेंजलकोनियम क्लोराइड जो कि 0.01% वेट बाई वेट के अमाउंट में इसमें मिला हुआ होता है। कोलिन सैलिसिलेट, जी हाँ, ये आपका 8.7% वेट बाई वेट के अमाउंट में मिला होगा। जबकि अगला है लिग्नोकेन एचसीएल, जी हाँ, लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड जो कि 2% वेट बाई वेट के अमाउंट में मिला हुआ होता है। एक ट्यूब की कीमत बता दें तो अठहत्तर रुपया दस ग्राम की ट्यूब की कीमत होगी और जो कंपनी इसे बनाती है वो है विंग्स बायोटेक लिमिटेड। बात करेंगे डियर इसके यूज की, जी हाँ, मेनली किस चीज में, मेनली आपके मुंह के छाले में। जी हाँ, वो मुंह का छाला चाहे आपके गम्स में हो सकता है, आपके लिप्स में हो सकता है, आपके पैलेट यानी तालू में हो सकता है या इनर चिक्स में हो सकता है। किसी भी प्रकार का मुंह का छाला हो वहां पे ये ओरासोर जेल बहुत ही इफेक्टिव होता है उसको ट्रीट करने में। साथ ही साथ ओरोफेरिंग, जी हाँ, जहां पे आपका थ्रोट का जो मिडिल पार्ट होता है, थ्रोट के मिडिल पार्ट में जो आपका इन्फेक्शन हो जाएगा, इन्फ्लामेशन हो जाएगा, उस चीज को भी ये ओरासोर जेल बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रीट करेगा। बात करेंगे डियर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, जी हाँ, ये जो छाला जो ट्रीट कर रहा है, मुंह के छाले में आराम दे रहा है, तो कैसे दे रहा है, क्या कारण है, किस तरीके से ये वर्क करेगा। देखिए, तीन कंटेंट मिले हुए होते थे, हर एक कंटेंट का अपना अपना काम है। जो बेंजलकोनियम क्लोराइड है एक तरह से एक एंटीबैक्टीरियल एजेंट होता है जो कि मुंह में जो भी इंफेक्शन हुआ है, जिसके कारण छाला हुआ है, उस इंफेक्शन को ठीक करने की जिम्मेदारी बेंजलकोनियम क्लोराइड की होती है, जिससे क्या होगा है, माउथ का जो अल्सर होता है जल्दी से ठीक होने लगता है। अब देखिए जो कोलिन सैलिसिलेट है, जी हाँ, एक तरह से एक एनएसएड के कैटेगरी का ड्रग है जो कि कॉक्स एंजाइम के प्रोडक्शन को ब्लॉक करेगा, जिससे हमारा प्रोस्टाग्लैंडिन बनना बंद हो जाएगा, जिससे जो हमारे पेन हो रहा था, जो सूजन स्वेलिंग हो रही थी, माउथ अल्सर में जो पेन वगैरह हो रहा था, इस कोलिन सैलिसिलेट के द्वारा वो ठीक हो गया। अब हम बात करेंगे जो लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड है, जी हाँ, ये एक तरह से लोकल एनेस्थेटिक का काम करता है। जी हाँ, ये क्या करेगा, जो पेन का सेंसेशन है, जलन का सेंसेशन है, उसको सुन्न कर देगा, मतलब नंबनेस कर देगा। मतलब लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड एक तरह से लोकल एनेस्थेटिक है जो कि हमारे नर्व्स जो ब्रेन तक पेन का सिग्नल वगैरह पहुंचा रही है उसको ही ब्लॉक कर देगा, यानी ये भी चीज हमारी दूर हो गई। इन तीनों के द्वारा हमारे मुंह के छाले कंप्लीटली कहीं ना कहीं सही हो जाते हैं। बात करेंगे डियर किस तरीके से यूज करना है। जी हाँ, यूज करने का क्या सही तरीका है ओरासार जेल का। सबसे पहले हम देखेंगे कि भैया अपने हाथों को क्या करना है, प्रॉपरली अच्छे से सुखाना है, उसको धुलना है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, सफिशिएंट अमाउंट जितना आपका डॉक्टर बताया है उतना अमाउंट ओरासार जेल को अपने फिंगर टिप से, जी हाँ, पहले मुंह को हाथ को धुल लिया, अपने फिंगर टिप से उसको जेल को लगाया, फिर जेंटली ओरासार जेल को क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। कहां पे, जो अफेक्टेड एरिया है, जो मुंह का छाला, चाहे वो लिप्स पे हो, चाहे पैलेट पे हो, चाहे इनर चिक्स पे हो, जहां भी मुंह का छाला हो जेंटली उसे अप्लाई करेंगे। उसके बाद हमको इसको तीन से चार टाइम, जी हाँ, अच्छे रिजल्ट के लिए तीन से चार टाइम डेली हम इसको अप्लाई करते हैं, या डॉक्टर जितनी टाइम बोलेगा उतने टाइम हम इसको क्या करेंगे, अप्लाई करने का काम करेंगे। साथ ही साथ इसे लगाने के बाद दो से तीन मिनट तक कुछ न खाएं न ही कुछ पिए, ताकि ये अच्छे से अपना काम दिखाने लगे। साथ ही साथ अगर इसको लगाने के बाद मुंह में सलाइवा बन रहा है, मुंह में सलाइवेट हो रहा है, तो उसको आप या तो स्पिट कर सकते हो या तो इंजेस्ट यानी कि निगल भी सकते हो, तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको निगलना है, निगल सकते हो, तो उससे कोई हार्म भी इससे नहीं होने वाला। साथ ही साथ इसको मेडिकल सुपरविजन के अंतर्गत ही यूज करें, डॉक्टर आपकी कंडीशन देख के ही दे, तब जाके इसको यूज करें। बात करेंगे डियर कुछ नॉर्मल साइड इफेक्ट की, तो इसको लगाने के बाद वहां इचिंग वगैरह थोड़ी सी हो सकती है। साथ ही साथ जिस साइड पे लगाए वहां पे इरिटेशन, रेडनेस वगैरह देखने को मिल सकती है। सो डियर स्टूडेंट, ये थी आपके Orasore Gel. जी हाँ, Orasore Gel बहुत ही अच्छी दवाई है, बहुत अच्छा जेल है मुंह के छालों को ट्रीट करने के लिए। इसका अलग-अलग कंटेंट अलग-अलग एक्टिविटी शो करता है, जिससे मुंह के छाले बहुत ही जल्दी ठीक हो जाते हैं। ये जानकारी आपको कैसी लगी, अगली मेडिसिन किसके बारे में बताएं उसको भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। जानकारी अच्छी लगी हो, कुछ सीखने को मिला हो तो इसे औरों तक जरूर Share करें। और मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन को भी विजिट कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, all the very best.